तो दोस्तों यहां पे मेरे पास पार्सल है रूबू. इन से इससे आप जो है इलेक्ट्रोनिक पार्ट्स खरीच सकते हैं और काफी रिलाइबल वेबसाइट है टाइमली डिलीवर हुजाता है तीन से चार पांच दिन में मैक्सम लगता है डिपेंडिंग अपॉन किस करेंगे कि क्या कुछ इसमें है तो चलिए जल्दी से इसको अनपैक करते हैं पैकेजिंग भी आप देखेंगे तो काफी बढ़िया रहती है और समान इसमें काफी रिजनेबल प्राइस में मिल जाता है तो क्या क्या चीज़ा मैंने मगाई है यह है क्लैंप मीटर जिससे आ अप्लाइन्स का तो मैक की सिसमें आप ऐसिआ बुकरनलण में मेरा मेजरं कर सकते है और जो है डिसी करेंट मेजर कर सकते हैं जस्त वायर में आपको लगाकर इसको still करना होता है कि कि it na current पना यह दिख लिजीं quality बढ़े उसकी यह दूसरे मल्टिमिटर वाले जूद सॉंक् प्लैम करना पड़ेगा तो यहां प्रखेंगे तो यहां पर प्रेगा तो यह चीज वो गई इसके साथ यहां पर प्रोब्स भी आ जाते हैं इसके बाद मैंने एक ये मल्टी मीटर मंगाया इसकी कोड़ चीज मैं बता दू कि जो इसकी प्राइसिंग थी मुझे कभी बढ़िया लगी एमेजॉन में कम से कम 500-600 को पढ़ रहा था बट यहां पर मुझे 400 रोपे का पढ़ गया उसके बाद यह वाला जो एच टी सी का डिजिटल मल्टी मीटर मैंने मगाया इसका भी प्राइस लगबग 800 के करीब था एमेजॉन में बट मुझे यहां पर आरांड 500-500 के करीब पढ़ा इसको मैं एक बार खोल के दिखा देता हूं पैकेजिंग सब बढ़िया रहती है और एकदम न्यू आइटम आप अभी यह आपको प्रोस मिल जाते हैं तो यह देखिए इसमें मैंने सेल डाल दिए है और अभी देखिए बिलकुल बढ़िया से गाम कर रहे है उसके बाद मैंने यह जो है AC to DC कनवर्टर मगाया है 24 वोल्ट का यह है और फाइफ टू सिक्स एम्टेर्स में मिल जाता है यह मैं आपको दिखा देता हूं यह देखिए बोर्ड की बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी है और सारे कंपोनेंट्स आप देख सकते हैं मिलकुल नीट एंड क्लीन है तो डिरेक्टली आपको यहां पर AC देना पड़ेगा और 24 वोल्ट का DC सप्लाई आपको मिल जाएगा चार-फाच एमपेर तक तो इसको मैं फिर से प्रेक कर देता हूं इसके बाद यह वाली जो केबल है यह माइक्रो-USB केबल मैंने मगाई 35-40 रुपे की है एक मीटर है और एक और मैंने केबल मगाई माइक्रो-USB इसके बाद यहां पर एक देखेंगे आप यह जो है कुछ I guess step-down बक्का नवर्टर है वन एमपर तक देता है यह तो यह भी है मैंने दो-पीस मगाई थे इसके बाद यह जो है soldering flux है तो यह चीज़ें मगाई थी और भी मैंने बाकी चीज़ें पहले मगाई है तो मुझे इनका जो shipping time है response है और quality है parts की वो काफी बढ़िया लगती है इसके लावा कुछ चीज़ें मैंने थोड़े दिन पहले मगाई थी यह भी मैंने रूबू से मगाई थी जैसे यह 12V का fan है सारा जो order होता है यह made in China ही रहता है mostly लेकिन इसका जो quality है काफी बढ़िया ह फिर यह कुछ मैंने buck converter मगाए थे यह देख सकते हैं और यह वाला जो है यह 150 watt का जो है buck converter है कुछ around 5-6 ampere का इसका rating है और इसके बाद यह single 18650 lithium-ion battery मगाई थी यह 2S के लिए मगाए था मैंने उसके अलाबा यहाप यह 3S के bracket है my cell holder यह है 3S यह 4S के मगाए थे 12V DC fan हो गया फिट 2S के कुछ फिर यहाप आप देखेंगे यह वाला भी है जो buck converter है तो pricing इसकी काफी reasonable थी इसके लाबा देखें यहापे मैंने 4S का case भी मगाए था और यह charging module भी मगाए था तो इसका connection मैंने कर दिया है और चले मैं काफी बढ है बट आउटपूट वाइस काफी बढ़िया है charging में भी साही होगा है तो quality वाइस काफी बढ़िया समान यहां पर आपको देखने के लिए मिलता है रूबू से सारे पार्ट्स आप देख सकते हैं बड़े अच्छे से यह डिलिवर करते हैं तो definitely आप इस website से खरीच सकते है इसका लिंक में आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में देऊंगा थेंक्यों दोस्तों